दोस्तों नमस्कार। हमने पिछला जो वीडियो BERENIL RTU पे बनाया था डाइमिनेजिन एसिटोरेट वाला, और उस वीडियो पर आप सभी का बहुत अच्छा प्यार मिला। मैंने अपनी तरफ से पूरा एक डिटेल वीडियो वो बनाया था जहां पर एक भी जानकारी पीछे नहीं छोड़ी थी। लेकिन मानना पड़ेगा आपको, कुछ लोगों ने जो कमेंट्स किए भाई वाह मज़ा आ गया, और उनमें से दो चार कमेंट जो कॉमन थे और उनमें एक ही कमेंट जो एक ही तरीके के थे, और वो थे कि हम बेरेनिल injection को किन किन injection के साथ नहीं लगाएं तो अच्छा रहेगा। बहुत अच्छा प्रश्न मुझे वो लगा, तभी मैंने सोचा क्यों ना इस पर भी हम एक डिटेल वीडियो बनाएं आप लोगों के लिए कि किन किन इंजेक्शनों के साथ अगर आप बेरेनिल का इस्तेमाल करते हैं तो नुकसान होने की संभावनाएं रहती है, असर कम हो सकता है, या फिर ऐसा कह लो कि पशु ठीक नहीं होगा। तो वो injection कौन-कौन से हैं जिनको कभी भी आपको BERENIL injection के साथ नहीं लगाना चाहिए। बेरेनिल का मतलब आप समझ जाइएगा, डाइमिलिजिन एसिटेट साल्ट वाले जो भी injection है उनके साथ अगर हम नहीं लगाएं तो अच्छा रहेगा। अगर मैं बात करूं नंबर वन injection की, तो वो injection है फ्रेंड कैल्शियम के आईवी injection. कैल्शियम के आपको पता है आईवी injection दो प्रकार के मार्केट में मिलते हैं, एक कैल्शियम बोरोग्लूकोनेट के रूप में आता है, तो एक आता है कैल्शियम मैग्नीशियम बोरोग्लूकोनेट के रूप में। तो दोनों ही injection, हालांकि हम इनको एक ही बोल रहे हैं, तो आईवी कैल्शियम के जो injection है उनके साथ बेरेनिल का इस्तेमाल नुकसानदायक हो सकता है। इसके अलावा सेकंड अगर हम बात करें तो वो injection है फ्रेंड डेक्सोना। डेक्सोना ब्रांड के दीजिए, डेक्सामेथासोन साल्ट है, और डेक्सामेथासोन की जो कैटेगरी है स्टेरॉइड, तो भाई कोई भी स्टेरॉइड्स जो है वो इसके साथ ना लगाएं तो बेहतर रहेगा। क्यों? क्योंकि वो भी नुकसानदायक होता है। स्टेरॉइड इम्यूनिटी डाउन करता है, और जो बीमारी जिसको ठीक करने के लिए हम बेरेनिल यूज़ कर रहे हैं वहाँ पशु की इम्यूनिटी का बहुत बड़ा रोल है, इसीलिए ये दोनों साथ लगाना भी नुकसानदायक हो सकता है। इसके अलावा एक injection आता है सोडियम बाइकार्बोनेट का। सोडियम बाइकार्बोनेट यानी एसबीसी का injection आता है जो कि पेट की गड़बड़ों के लिए लगाया जाता है, विशेष तौर से एसिडोसिस में। उस injection को अगर बेरेनिल के साथ लगाया जाता है तो भाई वो भी तकलीफ कर सकता है, नुकसान कर सकता है। इसके अलावा दो injection ऐसे और हैं जिनमें पहला है आइवरमेक्टिन का injection. आइवरमेक्टिन कह लो चाहे डोरामेक्टिन कह लो, दोनों ही एक्टो और एंडो पैरासाइट्स के लिए हम लगाते हैं। तो ये भी अगर बेरेनिल के साथ लगाया जाए तो भाई नुकसानदायक हो सकता है, इसीलिए इनको भी पशु चिकित्सक साथ में इस्तेमाल नहीं करते हैं। इसके अलावा जो अंतिम injection जिसके साथ इस्तेमाल नहीं करते हैं वो कौन सा है? वो है friend lithium antimony thiomalate. Lithium antimony thiomalate वाला जो injection आता है जो कि आप सभी को पता है एंथियोमेलन के रूप में मार्केट में मिलता है, एंथियोमेलन। तो भाई उसके साथ भी अगर आप BERENIL RTU को यूज़ करते हैं तो नुकसानदायक हो सकता है। पशु चिकित्सक इनको भी साथ में नहीं लगाया करते हैं। इसके अलावा ये पांचों injection कॉमन थे, ऐसे बहुत से injection हैं, लेकिन हमेशा ही ध्यान रहे कि injection जो भी इस्तेमाल कर रहे हैं पशु चिकित्सक अपने विवेक से इस्तेमाल करें। ऐसा नहीं हो कि वीडियो को देख करके कोई भी इस्तेमाल कर ले, नुकसानदायक हो सकता है। विशेष तौर से हार्मोनल और प्रोटोजोन, जो एंटी प्रोटोजोन injection है वो तो भाई नुकसानदायक ही बहुत होते हैं, तो आप पूरा ध्यान रखें और पशु चिकित्सक द्वारा ही injection का इस्तेमाल करवाएं।